नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है एक नए वीडियो में। दोस्तों, अगर आपने Bybit पर अकाउंट बना रखा है और इसके अंदर आपका जो भी fund है, अगर आप इसको withdrawal करना चाहते हैं वो भी आईएनआर में अपने bank में, तो आप कैसे withdrawal करेंगे, आज की वीडियो के अंदर मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूँ। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो, मेरा जो fund है पड़ा हुआ है Bybit account में सत्रह पॉइंट तिरपन डॉलर। आपका जो भी fund है, जितना भी fund आप withdrawal करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। वो आप फ़ोनपे, गूगल पे, पेटीएम के ज़रिए अपने bank account में आप withdrawal ले सकते हैं। सारा प्रोसेस इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आपको Bybit account से अपने bank account में पैसे को transfer करना है। अगर आप भी withdrawal करना चाहते हैं तो फिर इस वीडियो में बने रहिएगा। चलिए दोस्तों, आज का वीडियो शुरू करते हैं। और इसके बाद में आपको Bybit exchange को ओपन कर लेना है। इस वीडियो के अंदर मैं आपको सब कुछ लाइव प्रोसेस करके दिखाने वाला हूं, इसीलिए हो सकता है कि वीडियो थोड़ा सा लंबा बन जाए, लेकिन आपको कोई भी स्टेप मिस नहीं करना है। जो मैं आपको तरीका बता रहा हूं withdrawal करने का, वो हंड्रेड परसेंट सेफ है, क्योंकि पहले आपके अकाउंट में पैसा आएगा, उसके बाद में आपको यूएसडीटी रिलीज करना है, यानी आपका पैसा कोई लॉस्ट नहीं होगा। ठीक है, तो आप वीडियो को जरूर से लास्ट तक देखिएगा, हर स्टेप बाय स्टेप मैं आप बताने वाला हूं, तो आपको एक भी स्टेप मिस नहीं करना है ताकि आपको कोई भी दिक्कत नहीं आए। चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं हम। सबसे पहले Bybit एक्सचेंज को ओपन कर लेना है, फिर यहाँ पर आपको होम के बटन पर ही क्लिक करना है और यहाँ पर आपको सबसे पहले स्पॉट ट्रेडिंग में जो भी fund है उसको आपको फंडिंग में डालना होगा। तो उसके लिए आपको एसेट पर क्लिक करना है और ये जो fund पड़ा हुआ है मेरा स्पॉट में पड़ा हुआ है, यहाँ पर आपको फंडिंग वॉलेट में लेके आना है इसको। उसके लिए आपको transfer के बटन पर क्लिक करना है और यहाँ पर इसको चेंज कर देना है, यहाँ पर आपको स्पॉट वॉलेट कर देना है। यहाँ पर स्पॉट वॉलेट से फंडिंग अकाउंट में हम लेंगे, यहाँ पर बीटीसी की जगह हम यूएसडीटी कर देते हैं। उसके बाद में इसको मैक्स कर देते हैं। जो भी ये डॉलर है सबको मुझे फंडिंग में भेजना है तो कंफर्म पे क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पर जो भी मेरा स्पॉट वॉलेट में होगा वो फंडिंग अकाउंट में चला जाएगा। जैसे कि यहाँ पर मेरा फंडिंग अकाउंट में आ गया। ये आपको काम कर लेना है। उसके बाद में आपको होम के बटन पर आ रहा है। उसके बाद में यहाँ पर आपको बाई क्रिप्टो के ऊपर एक मिलेगा डिपॉजिट, एक मिलेगा बाई क्रिप्टो, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपको दो तीन ऑप्शन मिलेंगे, उसमें से यहाँ पर है पी टू पी ट्रेडिंग, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। उसके बाद में यहाँ पर मिलेगा आपको बाई और सेल का, तो यहाँ पर आपको सेल वाले बटन पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको आईएनआर देख लेना है। अगर आईएनआर नहीं मिलता तो इसके ऊपर क्लिक करके आप आईएनआर सेलेक्ट कर सकते हैं, वैसे आपको ऑटोमेटिकली आईएनआर ही मिलेगा। ठीक है, यहाँ पर आपको सेल वाले बटन पर इसीलिए क्लिक करना है क्योंकि हमारे पास जो भी यूएसडीटी है वो हम किसी को सेल करेंगे और जैसे हम उसको सेल करेंगे तो उसके बदले में हमको आईएनआर में हमारे अकाउंट में पैसा मिल जाएगा। ये सब कुछ काम ऑटोमेटिक होता है, वो सब कुछ मैं आपको दिखाने वाला हूं, तो आराम से इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा।
उसके बाद में आप पैसा कैसे लेना चाहते हैं, आप यूपीआई की मदद से लेना चाहते हैं, फ़ोनपे गूगल पे कैसे लेना चाहते हैं, तो यहाँ पर आपको ये सेलर मिल जाएंगे आपको जो Bybit द्वारा वेरीफाइड होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो सेलर है यूपीआई से हमें पेमेंट कर देगा और बैंक ट्रांसफ़र भी कर देगा। ये सेलर है यूपीआई से और बैंक से भी कर देगा। अब आपको अपनी रेंज देखनी है, जैसे कि ये तीन हज़ार रुपये से आ, आ, दो लाख रुपए, बीस हज़ार रुपये तक हमको ये पेमेंट कर देगा। लेकिन मेरा जो मुझे सोलह सौ रुपये ही यहाँ से विड्रॉल करना है, तो मैं एक बार पंद्रह पंद्रह सौ रुपये डाल देता हूँ। जैसे मैं पंद्रह सौ डालूंगा और जि, जितना भी आपको विड्रॉल करना वो आपको यहाँ पर डाल देना है। पंद्रह सौ डाला तो ये पंद्रह सौ की रेंज वाला मुझे आ, आ जाएगा। जैसे कि एक मिनिमम एक हज़ार से बीस हज़ार तक मुझे पेमेंट कर देगा। और इसका यहाँ पर कितनी ट्रेड ली, 92 यहाँ पर परसेंटेज दिखा रहा है, यानी 92% इसने कैंसिल नहीं किया है, सबको अपना पेमेंट कर दिया है। तो इसका एफिकेसी जो रेट है ना वो 90 से ऊपर होना चाहिए। अगर जिसका भी 90 से ऊपर है उसको आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। जैसे कि ये मुझे यूपीआई से कर देगा और पेटीएम से कर देगा, तो मेरे पास यूपीआई आईडी है तो मैं इसको दे दूंगा, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर आ, इस इसको मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। सबसे पहले रेंज देख लेना है कि लिमिट जो 1000 दिखा रहा है तो मुझे सोलह सौ रुपये withdrawal करना है तो मैं कर दूंगा। और यहाँ पर यूपीआई है तो चलिए मैं सेल के बटन पर क्लिक कर लूँगा। और उसके बाद में एंटर अमाउंट, तो मैं ऑल पे क्लिक कर दूंगा। जो भी मेरा सत्रह पॉइंट तिरपन मेरा डॉलर है वो मुझे सेल करना है, उसके बदले में मुझे पंद्रह सौ साठ रुपये मिलेगा, ठीक है। और यहाँ पर ऐड पेमेंट मेथड, तो आपको यहाँ पर पेमेंट मेथड ऐड करना पड़ेगा। यहाँ पर ये यूपीआई से करेगा और पेटीएम से करेगा, तो यहाँ पर आप पेटीएम का नंबर ऐड कर सकते हो और यूपीआई आईडी भी कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर ऐड पेमेंट पर क्लिक करूंगा। यहाँ पर पेमेंट मेथड बैंक ट्रांसफर है, इसको आपको चेंज करना है। यहाँ पर आपको सर्च करना है यूपीआई। चलिए यहाँ पर मैंने यूपीआई सर्च कर लिया। उसके बाद में आपका नेम पूछ रहा है, तो चलिए मैं अपना नाम डाल देता हूँ। यहाँ पर मैंने आ, फुल नाम, जो आपका यूपीआई आईडी में नाम है वही नाम आपको डालना है और आप ही की यूपीआई आईडी डालनी है। अकाउंट आपके नाम पे है तो यूपीआई आईडी भी आप ही की होनी चाहिए, ऐसा नहीं कि दूसरों के डाल दो, ऐसा आपको नहीं करना है। और उसके बाद में यहाँ पर बैंक अकाउंट नंबर, तो यहाँ पर आपको बैंक अकाउंट नंबर की जगह क्या डालना है, अपनी यूपीआई आईडी डाल देनी है। तो चलिए मैं आ, किसी की भी डाल सकते हो, फ़ोन पे की, पेटीएम की, गूगल पे की, आपकी जो इच्छा वो डाल सकते हो। तो मैं यहाँ पर पेटीएम की यूपीआई आईडी डाल दूंगा। यहाँ से मैं इसको कॉपी कर लूँगा और यहाँ पर मैंने इसको पेस्ट कर दिया है। उसके बाद में यहाँ पर मैं कंफर्म पे क्लिक कर लूँगा। तो यहाँ पर एंटर वेरिफिकेशन कोड के पूछ रहा है, तो मैं यहाँ पर इसके ऊपर क्लिक करूँगा और यहाँ पर मेरा जो पेटीएम का नंबर है उस पर मुझे वेरिफिकेशन कोड आएगा, तो मुझे यहाँ पर डालना पड़ेगा। चलिए हम यहाँ पर थोड़ा वेट कर लेते हैं। तो यहाँ पर मेरा एक कोड आ गया, मैं डाल देता हूँ।
उसके बाद में यहाँ पर कंफर्म पे क्लिक कर लीजिएगा। तो यहाँ पर ये आपका पेमेंट मेथड ऐड हो जाएगा, जैसे कि यहाँ पर यूपीआई शो कर रहा है। इसके ऊपर आप क्लिक करके आप यहाँ पर चेक कर सकते हो कि आपकी जो यूपीआई आईडी ऐड करी वो यहाँ पर आ रही कि नहीं आ रही। तो यहाँ पर मेरा पहले से टिक है, तो इसी यूपीआई आईडी पर मुझे मेरा पैसा मिल जाएगा। उसके बाद में आपको क्या करना है, यहाँ पर सेल वाला बटन है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। अब आप यहाँ पर देख सकते हो इस टाइप से इंटरफेस आएगा और यहाँ पर पेंडिंग पेमेंट दिखा रहा है जो 14 मिनट का दिखा रहा है, यानी 14 मिनट के अंदर अंदर आपका 1560.38 रुपया आपके अकाउंट में आ जाएगा। जैसे ही आपके अकाउंट में ये पैसा आता है उसके बाद में आपको रिलीज क्रिप्ट रिलीज नाउ पर आपको क्लिक करना है, यानी जो भी आपका डॉलर है फिर आपको रिलीज करना है। तो अब आपको यहाँ पर थोड़ा सा वेट करना है, तो चलिए यहाँ से थोड़ा सा हम वेट कर लेते हैं। उसके बाद में आप यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर मुझे पेमेंट प्राप्त हो गया है और यहाँ पर मैं चैट वाले ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर इसने मुझे स्क्रीनशॉट भी भेज दिया है और साथ ही यहाँ पर मेरा bank account का मैसेज भी आ गया, बैंक के अंदर पैसा क्रेडिट हो गया। तो चलिए यहाँ पर मैं आपको सबसे पहले पेटीएम में जाकर प्रूफ दिखा देता हूँ। यहाँ पर मैंने पासबुक और हिस्ट्री को ओपन कर दिया और यहाँ पर आप देख सकते हो मैं इसको रिफ्रेश कर देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो पंद्रह सौ साठ पॉइंट अड़तीस रुपये मुझे प्राप्त हो गया है मेरे पेटीएम अकाउंट में। फिर मैं यहाँ पर Bybit में जाऊँगा और यहाँ पर जो जो मेरा पंद्रह सौ साठ रुपये मेरे अकाउंट में रिसीव हो गया। जैसे आपके अकाउंट में पैसा रिसीव हो जाता है उसके बाद में यहाँ पर रिलीज नाउ पर आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पर इसके ऊपर आपको क्लिक करके यहाँ पर कंफर्म कर देना है। चलिए यहाँ पर गेट कोड यानी हमारे मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा तो वो इस टास्क को भी आपको कंप्लीट कर लेना है। फिर यहाँ पर एक ओटीपी डाल देता हूँ मैं। यहाँ पर ओटीपी डाल दिया, फिर कंफर्म पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि कंप्लीटेड लिखा हुआ है, जो आपके पास यूएसडीटी था वो उसके अकाउंट में चला जाएगा। ये जैसे ही आपके अकाउंट में पैसा आता है उसके बाद में आपको ये यूएसडीटी रिलीज करना है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर हम चेक कर लेते हैं और यहाँ पर इसने और मैसेज किया है, लेकिन हमने यहाँ पर आप इसको मैसेज कर सकते हो कि मैंने पेमेंट कर दिया है, ठीक है। अगर आप चाहे तो मैसेज कर सकते हैं। वैसे इसको पेमेंट ये चला गया है और इसको पेमेंट जो ट्रांजैक्शन कंप्लीट हो गया वो आप यहाँ पर आकर देख सकते हो, यहाँ पर ज़ीरो हो गया है, ठीक है। तो इस प्रकार से आप Bybit se पेमेंट withdrawal कर सकते हैं। I hope इस वीडियो में दी गई इन्फॉर्मेशन आपके लिए यूजफुल रही होगी।